नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर। आज से एग्जैक्टली 10 दिन पहले सीएजी की एक बड़ी रिपोर्ट सामने आई थी with respect to the Dwarka expressway. उसमें सीएजी के द्वारा यह कहा गया था कि वो एक्सप्रेसवे जिसपे कि एक किलोमीटर बनाने का जो खर्चा जो एलोकेट किया गया था वो 18 करोड़ होना चाहिए था, वहीं पर आपको वहां पर लगभग 250 करोड़ रुपए प्रति किलोमीटर का खर्चा देखने को मिल रहा है। सीएजी का यह कहना था कि खर्चे में जो हमें एलिवेशन देखने को मिली है ये ऑलमोस्ट 14 टाइम्स के आसपास की हमें यहां पे एलिवेशन देखने को मिली है, जो कि बताता है कि इसमें बड़े लेवल पे स्कैम हुआ है। लेकिन उस चीज को लेकर, उस रिपोर्ट को लेकर अब हमें नई डेवलपमेंट्स देखने को मिली हैं। आज से 2-3 दिन पहले क्या हुआ था कि हमारी जो ministry of road transport and highway है उसके द्वारा यह कहा गया कि जो सीएजी की ऑडिट रिपोर्ट आई है dwarka expressway को लेकर वो एरोनियस है। एरोनियस मतलब कि ये साफ-साफ गलत है। और जो यहां पर मिनिस्ट्री ने यह भी कहा कि जो सीएजी के द्वारा इस्तेमाल करी गई कैलकुलेशन की मेथोडोलॉजी है ये भी टोटली गलत है। अब उसमें एक और डेवलपमेंट सामने आई है कि जो हमारे रोड मिनिस्टर हैं मिस्टर नितिन गडकरी, उनके द्वारा कल ही एक बैठक में उनके द्वारा ये चीज को कही, कहा गया कि सीएजी की रिपोर्ट जो है वो गलत है। इन्होंने बल्कि साथ में ये भी कहा, अगेन इन्होंने वही बात को दोहराया कि इनकी कैलकुलेशन मेथोडोलॉजी भी गलत है और इन्होंने कहा कि इसमें इनफैक्ट सरकार के द्वारा जो है जो खर्चा किया जा रहा है उसमें 12% की सेविंग हुई है, मतलब 12% के आसपास का प्रॉफिट है जो कि हमें देखने को मिला है। सो बात करेंगे इन्हीं क्लेम्स के बारे में, ऑल्सो ये किस तरीके से इनको जस्टिफाई किया जा रहा है इसको भी समझा जाएगा। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए Telegram Channel के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों बताना चाहूंगा कि हमारा जो आखिरी उड़ान बैच है ये शुरू होने वाला है from the first of September. तो अगर आपने इसमें एनरोल नहीं किया है अभी जाइए एनरोल कर लीजिए। Thirty first August is the last date आपको इस बैच में एनरोल करने के लिए। इस बैच में आपको जितनी भी रिक्वायरमेंट्स होती हैं UPSC एग्जाम के लिए वो सारी की सारी अवेलेबल करवाई जाएंगी। फिर भले वो जीएस की तैयारी हो, सीसैट की तैयारी हो, टेस्ट सीरीज हो, प्रीलिम्स मेंस के लिए सब चीजें आपको एक सिंगल जगह पे अवेलेबल करवाई जा रही हैं। और मेरे द्वारा आपके लिए इस बैच में साइंस एंड टेक ऑलरेडी शुरू किया जा चुका है और आगे जाकर के मेरे ही द्वारा आपके लिए फिजिकल ज्योग्राफी का कोर्स भी पूरा करवाया जाएगा। सो अगर आपने एनरोल नहीं किया है अभी जाइए एनरोल कर लीजिए। इसमें एनरोल करने का जो लिंक है वो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। ये कॉस्ट आपको आएगी सिर्फ और सिर्फ टेन थाउजेंड रुपीज, जिससे आप अपनी UPSC के सपने को उड़ान दे सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों Pathfinder Pass भी एक्टिव हो चुका है, अगर आपने उसको चेकआउट नहीं किया है इसको चेकआउट कीजिए। UPSC की जितनी भी ऑफरिंग्स हैं जो भी आपको चीजें चाहिए होती हैं वो सारी चीजें आपको मिलेंगी। आने वाले दो साल तक ये पास एक्टिव रहने वाला है। आप इसमें जाकर के एनरोलमेंट कर सकते हैं। मात्र बीस हजार रुपए में आपको ये पास मिलेगा। और अगर आपको ये डिस्काउंट चाहिए, ये वाले प्राइस चाहिए, तो आपको ये वाला जो कूपन कोड है ANIUPSC, ये दोस्तों इस्तेमाल करना होगा। इसमें भी एनरोल करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। All right, so very simply अगर हम लोग द्वारका एक्सप्रेसवे की बात करते हैं तो देखिए, जो लोग नहीं जानते द्वारका एक्सप्रेसवे की लोकेशन को आपको ब्रीफली बता दूं, ये दोस्तों नई दिल्ली है और नई दिल्ली के इस तरफ में आपको गुड़गांव देखने को मिल जाता है। नाउ असल में क्या था कि बहुत पहले, काफी लंबे अरसे पहले नई दिल्ली और गुड़गांव को जोड़ने के लिए जो हाईवे बनाया गया था उसको हम लोग पॉपुलरली एन एच एट बोलते हैं। लेकिन कुछ साल पहले ये जो नेशनल हाईवे की नेमिंग चेंज हुई थी तो उसको अब एन एच फोर्टी एट का नाम दिया जाता है। ये वही वाला हाईवे है जिससे आप नई दिल्ली से जयपुर तक चले जाते हैं। तो नई दिल्ली से जयपुर के जाने के रास्ते में ही आपको गुड़गांव देखने को मिलता था। तो शुरू में बनाया गया था ये नई दिल्ली और गुड़गांव के बीच में एक एक्सप्रेसवे के नाम से कि ये नई दिल्ली से गुड़गांव का जाने के आपका जो रास्ता है वो क्लियर हो जाएगा। लेकिन over the period of time, because यहाँ पे शहरीकरण बहुत बढ़ गया है, औद्योगिकरण बहुत बढ़ गया है, तो उसके बाद जो ये वाला एक्सप्रेसवे है यहाँ पर भी अब आपको बहुत ज्यादा ट्रैफिक, बहुत ज्यादा कंजेशन देखने को मिलता है। तो कुछ साल पहले प्रस्ताव रखा गया था कि नई दिल्ली और गुड़गांव को जोड़ने के लिए एक ऑल्टरनेटिव एक्सप्रेसवे बनाया जाएगा जो कि नई दिल्ली से शुरू होगा, इस तरीके से शुरू होते हुए यहाँ पे इस तरीके से पहुंचेगा। इसको आप यहाँ पे बेहतर तरीके से देख पाएंगे। नई दिल्ली का जो शिव मूर्ति चौक है वहां से ये शुरू होगा और यहां से शुरू होते होते इस तरीके से एग्जिस्टिंग वाले एक्सप्रेसवे के ऑलमोस्ट पैरेलल जाएगा और यहां पर आकर के आपका जो ये वाला टोल है यहीं पर आकर के मिल जाएगा। तो इसका जो ये नया वाला एक्सप्रेसवे था इसका नाम था द्वारका एक्सप्रेसवे, जो कि यहां पे प्लान किया गया था। इसी द्वारका एक्सप्रेसवे की कंस्ट्रक्शन को लेकर आज से दस दिन पहले रिपोर्ट सामने आई थी सीएजी की, जिसमें कि इन्होंने बोला था कि इसकी जो कॉस्ट होनी चाहिए थी, जो कि सैंक्शन करी गई थी सीसीईए के द्वारा, वो अठारह करोड़ प्रति किलोमीटर होनी चाहिए थी, लेकिन जो खर्चा किया जा रहा है वो ढाई सौ करोड़ प्रति किलोमीटर का किया जा रहा है। आप लोग यहां पे देख पाएंगे, the CAG has flagged the very high civil construction cost of the twenty nine point zero six kilometre Dwarka expressway. ये वाला जो द्वारका एक्सप्रेसवे है इसकी जो लेंथ है ये अप्रोक्सीमेटली उनतीस किलोमीटर की है, जिसमें से कुछ लेंथ नई दिल्ली में है और कुछ लेंथ आपको हरियाणा की स्टेट में देखने को मिलती है, बिकॉज जो नाइनटीन किलोमीटर के आसपास का स्ट्रेच है वो गुड़गांव में ही बन रहा है। तो इनका ये कहना है कि इसमें ढाई सौ करोड़ प्रति किलोमीटर का खर्चा आ रहा है, जबकि अठारह करोड़ प्रति किलोमीटर का खर्चा ही था जो कि सीसीईए के द्वारा अप्रूव किया गया था। लेकिन इस चीज को रिफ्यूट करते हुए, इस चीज को गलत बताते हुए आज से तीन दिन पहले मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट के अधिकारी की एक जो स्टेटमेंट है वो सामने आती है। इन्होंने क्या बताया? इन्होंने बताया कि असल में जो मेथोडोलॉजी इस्तेमाल करी जा रही है for computing the cost of Dwarka expressway, CAG की वो मेथोडोलॉजी ही गलत है। इन्होंने बताया कि देखिए जो टोटल कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन जो कि नेशनल कॉरिडोर एफिशिएंसी प्रोग्राम के तहत एलोकेट करी गई थी वो इक्यानवे हजार करोड़ के आसपास का खर्चा एलोकेट किया गया था और यह कहा गया था कि 5000 किलोमीटर के आसपास का टोटल एंटायर लेंथ आपका है जिसको हम लोग एक तरीके से और ज्यादा बेहतर करने वाले हैं। तो इसको सीएजी ने क्या किया कि 91,000 को सिंपली इन्होंने डिवाइड कर दिया 5,000 से और यहां से ये इस आंकड़े पर आ गए हैं कि 18.2 करोड़ प्रति किलोमीटर का खर्चा आना चाहिए था। लेकिन मिनिस्ट्री का यह कहना है कि असल में ये कैलकुलेशन बिल्कुल गलत है, बिकॉज इस कैलकुलेशन में जो सड़क पे बनने वाले जो अलग-अलग तरह के पैकेजेस होते हैं, जैसे फ्लाईओवर्स हुआ, रिंग रोड हुआ, टनल्स हुए, अंडरपासेस हुए, उन सब चीजों को यहाँ पे अकाउंट में नहीं लिया गया है, जिसकी वजह से ये कैलकुलेशन ही टोटली गलत है। इन्होंने बताया कि अगर हम लोग बात करते हैं ये वाला जो द्वारका एक्सप्रेसवे है, तो यहां पर आपको बहुत सारे और भी इसमें कंपोनेंट्स देखने को मिलते हैं, एलिवेटेड रोड्स देखने को मिलती हैं, अंडरपासेस देखने को मिलते हैं, टनल्स देखने को मिलते हैं। बल्कि इसमें बताया जा रहा है कि ऑलमोस्ट 6 किलोमीटर लंबा टनल बनाया जा रहा है और इसमें बल्कि ये भी बताया जा रहा है कि दिल्ली का सबसे बड़ा जो ब्रिज है वो भी आपको देखने को मिलेगा, जो कि सिंगल पियर ब्रिज आपको देखने को मिलने वाला है। तो यही ये सारे के सारे जो अलग-अलग कंपोनेंट्स हैं इनकी कॉस्ट को इंक्लूड नहीं किया गया है। इन्होंने बल्कि मिनिस्ट्री ने यह बताया कि जो 18.2 करोड़ प्रति किलोमीटर का जो खर्चा है ये तय किया गया था जहां पर आपको एक प्लेन रोड बनानी है, लेकिन जो बाकी कंपोनेंट्स आते हैं जैसे कि roads, elevated roads, underpasses, tunnels, इनका जो खर्चा है ये उसी मौके पे तय किया जाता है जिस टाइम पे डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट को बनाया जाता है। तो ये वाला खर्चा जब तय किया गया तो ऑब्वियसली ये खर्चा बहुत ज्यादा आता है। ये 18 करोड़ प्रति किलोमीटर पे आप इन सब चीजों को नहीं बना सकते हैं। इनफैक्ट मिनिस्ट्री ने यहां पर साथ में बताया कि जब हमने डीपीआर को रेडी किया था, डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट को रेडी किया था, तो असल में हमने जो एवरेज कॉस्ट जो हमने निर्धारित करी थी इस हाईवे के लिए प्रति किलोमीटर, वो अप्रॉक्सीमेटली 206 करोड़ प्रति किलोमीटर के आसपास की कॉस्ट थी। उसके बाद जब बहुत सारे लोगों ने इसमें बिडिंग करी, अलग-अलग प्लेयर्स ने बिडिंग करी, तो हमने जिस बिडर को फाइनली ये प्रोजेक्ट अवार्ड किया था उसको जो कॉस्ट हमने यहां पे अवार्ड करी है दैट इज 181.94 करोड़ पर किलोमीटर, यानी कि सरकार ने निर्धारित 206 किया था और हमने अवार्ड किया है 181 पे, मतलब कि हमने 12% की यहाँ पे कॉस्ट सेविंग करी है, मतलब कि 12% का प्रॉफिट है जो कि सरकार ने कमाया है। यही बात कही गई है, the average construction cost of the four packages of the expressway was 12% lower than the estimates. ये वाला स्टेटमेंट है जो कि यहां पर इनके द्वारा दिया गया है। ये सारी की सारी बातें पहले मिनिस्ट्री ने कही और उसके बाद कल एक बैठक में गडकरी जी के द्वारा कहा गया। इन्होंने कहा कि जो ये रिपोर्ट लाई गई है, ये बड़ी बात इसलिए है because generally CAG की रिपोर्ट्स को लेकर कोई भी इस तरीके से नहीं बोलता है और क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है तो जनरली नहीं कहा जाता है, लेकिन ये पहली बार हमें देखने को मिला है that they have responded to the audit report of on the huge funding mismanagement on the Dwarka expressway. और इन्होंने बल्कि बताया कि हमने सीएजी को ये सारी की सारी क्लैरिफिकेशन दी थी और सीएजी के अधिकारी इस क्लैरिफिकेशन से कन्विंस भी थे, लेकिन उसके बावजूद उनके द्वारा इस रिपोर्ट को पब्लिश किया गया है। दोस्तों, काफी बड़ा मुद्दा है ये, इसमें ऑपोजिशन भी उतर आया है, बोल रहा है कि ये पूरा का पूरा स्कैम चल रहा है, वो सब चीजें भी चल रही हैं, लेकिन अभी जो यहाँ पे क्लैरिफिकेशन सरकार के द्वारा दी गई है तो उनकी क्लैरिफिकेशन कुछ और है। आपकी इस पे क्या राय है, आप लोग हमें बता सकते हैं कॉमेंट सेक्शन में। जाने से पहले बताना चाहूंगा कि ऑप्शनल्स में भी आप चाहते हैं तो एनरोलमेंट ले सकते हैं in only and only ten thousand rupees, और अगर आप चाहते हैं तो कॉम्बो में भी आकर के एनरोलमेंट ले सकते हैं along with GS and optional. आपको ये दोनों चीजें मिल रही हैं सत्रह हजार रुपए में। इन सभी के एनरोल करने के जो लिंक्स हैं दोस्तों वो डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.